अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आजकल हम सब तुर्किश ड्रामे तो बहुत शौक़ से देखते हैं और इनमें दिखाए जाने वाले तुर्क गाज़ी ख़वातीन के किरदारों को हम सब बहुत पसंद भी करते हैं, जैसे ज़ुबैदा खातून, बाला खातून और मलहुन खातून समेत बहुत सी बहादुर ख़वातीन के किरदारों को नाजरीन काफ़ी सराहते हुए भी नज़र आते हैं। मगर क्या आप सब जानते हैं कि इस्लाम की अव्वलीन गाज़ी ख़वातीन में से एक हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कौन थी और हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उनका क्या रिश्ता था और इस्लाम के लिए उन्होंने कितनी जंगें लड़ी। आज की वीडियो में हम आपको इसी अजीम और बहादुर सहाबिया के बारे में बताने वाले हैं, तो वीडियो को आखिर तक देखना। पहले आप वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें और अगर कोई सवाल हो तो हमें कमेंट करें। इस बहादुर खातून का नाम हज़रत सफ़िया बिनते अबू मुत्तलिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो था। आपकी पैदाइश ईयर 570 में मक्का मुकरमा में हुई। आपके वालिद हज़रत अबू मुत्तलिब थे। आप हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फुप्पी थी और आपकी वालिदा का नाम हाला बिनते वहब था, जो हज़रत बीबी आमना की बहन थी। और इस रिश्ते से हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खालाज़ाद बहन भी थी और आप हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की हकीकी बहन भी थी। हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का पहला निकाह अबू सुफियान बिन हर्ब के भाई हारिस बिन हर्ब से हुआ और उनके इंतकाल के बाद आपका दूसरा निकाह हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के भाई अवाम बिन खुलीद से हुआ। आपके एक बेटे हज़रत ज़ुबैर बिन अवाम का शुमार अशरा मुबशरा सहाबा इकराम में होता है और एक बेटी उम्मे हबीब बिनते अवाम का जिक्र भी तारीख़ी किताबों में मिलता है। अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फुफियों में ये शर्फ सिर्फ हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को हासिल है कि उन्होंने इस्लाम कबूल किया। आपने अपनी ज़िंदगी में इस्लाम की तीन बड़ी जंगों में हिस्सा लिया, जिनमें ग़ज़वा उहद, ग़ज़वा खंदक और ग़ज़वा खैबर शामिल हैं। आप मैदान जंग में बड़ी बहादुरी दिखाती थी। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बहुत शेर दिल खातून थी। जंग खंदक के मौके पर तमाम मुजाहिदीन इस्लाम कुफ्फार के मुकाबले में सफ़ बंदी करके खड़े थे और हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक पुराने किले में औरतों और बच्चों को उनकी हिफाजत के खातिर जमा किया और ग़ज़वा खंदक के दौरान एक यहूदी तलवार लेकर किले में दाखिल हुआ। इस मौके पर हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अकेली ही इस यहूदी पर झपटी और एक डंडा ज़ोर से उसके सर पर मारा, जिसकी वजह से वो चकरा कर गिरा और फिर उसी की तलवार से उसका सर काट कर किले की दीवार से नीचे फेंक दिया।
ये मंज़र देखकर यहूदियों का बाकी लश्कर जो औरतों पर हमला करने के लिए बाहर जमा था, खौफ की वजह से भाग गया। और अगर जंग उहद की बात करें तो इस जंग में भी हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बहुत बहादुरी से लड़ी। हत्ता कि जंग उहद में जब मुसलमानों का लश्कर बिखर गया तब भी हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अकेली ही कुफ़ार पर नेज़ा चलाती रही। यहाँ तक कि हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनकी बहादुरी पर सख्त ताजुब हुआ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके बेटे हज़रत ज़ुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से फरमाया, ए ज़ुबैर, अपनी माँ और मेरी फुप्पी की बहादुरी तो देखो कि बड़े बड़े बहादुर भाग गए मगर चट्टान की तरह कुफ्फार के नरगे में डटी हुई अकेली खड़ी लड़ रही हैं। और फिर जब जंग उहद में हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाचा हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को जब काफिरों ने शहीद किया और इनके कान और नाक काट कर आंखें निकाल दी और सीना चाक कर दिया, तो हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत ज़ुबैर से फरमाया, ज़ुबैर, मेरी फूफी को मेरे चाचा की लाश पर मत आने देना, वरना वो अपने भाई की लाश का ये हाल देखकर रंज गम में डूब जाएंगी। मगर हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फिर भी लाश के पास पहुंच गई और हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इजाज़त लेकर लाश को देखा तो इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ा और कहा कि मैं खुदा की राह में इसको कोई बड़ी कुर्बानी नहीं समझती। फिर मग़फ़िरत की दुआ मांगते हुए वहाँ से चली आई। और इसी तरह ग़ज़वा खैबर में भी आपने इस्लाम के दुश्मनों का खूब मुकाबला किया। आपको शायरी का भी बहुत शौक़ था। चंद मरसिए तारीख़ में आपसे ताल्लुक़ रखते हैं, जिनमें हज़रत अबू मुत्तलिब और हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात पर पढ़े गए मरसिए को काफ़ी अहमियत हासिल है। आपकी वफ़ात ईयर सिक्स फोर्टी में बीस हिजरी में सत्तर साल की उम्र में मदीना मुनव्वरा में हुई। आपको JannatulBaqi में सुपुर्द ख़ाक किया गया। वीडियो को आखिर तक देखने का शुक्रिया।